Hello students, last video lecture में हम लोगों ने अपना फर्स्ट python प्रोग्राम बनाया था। तो उसमें आपने देखा था कि हमने input और आउटपुट फंक्शन को भी यूज़ किया था। और आपको ये मालूम है कि आउट इनमें से आउटपुट के लिए प्रिंट फंक्शन यूज़ करते हैं और input के लिए, ठीक है, आपने देखा था कि आउटपुट के लिए प्रिंट फंक्शन यूज़ किया जाता है इन केस ऑफ python, ठीक है। और अगर कोई वैल्यू हमें मान लीजिए input करनी है तो हम कौन सा फंक्शन यूज़ करेंगे, कैसे करेंगे। तो आज हम लोग जो है input और आउटपुट के बारे में बात करते हैं python प्रोग्राम्स के लिए। तो देखिए इसमें हम क्या करते हैं कि जैसे हमें मालूम है कि आउटपुट के लिए प्रिंट फंक्शन यूज़ होता है, प्रिंट, और input के लिए वैल्यू input करने के लिए input फंक्शन यूज़ होता है, ठीक। अब इसमें हम आपको कुछ एग्जाम्पल से समझाते हैं कि अगर हम प्रिंट फंक्शन के लिए हम ये स्टेटमेंट देंगे तो हमें क्या आउटपुट मिलेगा। तो फॉर एग्जांपल हमने यहाँ लिखा एग्जाम्पल्स, ठीक है। अब यहाँ मान लीजिए हमने प्रोग्राम या प्रोग्राम स्टेटमेंट समझ लीजिए, प्रोग्राम हमने दिया यहाँ पे, तो हमें जो आउटपुट मिलेगा वो हमें क्या मिलेगा। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, मान लीजिए हमने ये दिया प्रिंट, ब्रैकेट लगाया और फिर हमने वन, फिर कॉमा, फिर हमने यहाँ लिखा प्लस, ठीक है, फिर कॉमा, फिर हमने कहा फोर, फिर कॉमा। मतलब हर एक स्टेटमेंट को आप ऐसे क्लियरली इक्वल टू साइन, फिर यहाँ आपने लिख दिया फाइव, ठीक है। तो जब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा तो हमें आउटपुट क्या मिलेगा, हमें आउटपुट मिलेगा one plus four equal to five, ठीक। अब नेक्स्ट देखिए, आप अगर आपने इस तरह दिया, आपने कहा कि प्रिंट टू प्लस थ्री कॉमा, आपने यहाँ लिखा फाइव डिवाइडेड बाई टू, ऐसे दिया, तो जो आउटपुट आपको मिलेगा, तो ये जो अर्थमेटिक ऑपरेशन है ये अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट परफॉर्म हो जाएगा। तो आउटपुट आपको मिलेगा फाइव और फाइव बाई टू ये कैलकुलेट कर देगा, कितना आएगा टू पॉइंट फाइव, ये आउटपुट मिलेगा आपको, ठीक। सिमिलरली अगर आपने कहा कि से सपोज कीजिए आपने कहा प्रिंट।
और आपने ए बी सी डी को डबल कोट्स में डिक्लेयर किया, से प्रिंट ए, फिर बी, फिर सी, फिर आपने कहा डी, और इसके बाद आपने लिखा separator is equal to sep equal to, और आपने डिफाइन कर दिया कॉमा इस तरह। तो जब ये स्टेटमेंट आप देंगे तो ए बी सी डी के बीच में ये सेपरेटर लग जाएगा, यानी ये आएगा A comma B comma C comma D, तो ऑटोमेटिकली ब्लैंक स्पेस की जगह पे ये कॉमा ले लेगा। ठीक, ऐसे ही एक और स्टेटमेंट देखते हैं, इसमें क्या होगा। मान लीजिए आपने डिक्लेयर किया यहाँ पे आईडी इक्वल टू, आपने डिक्लेयर किया से अमन, ठीक है, डोमेन आपने डिक्लेयर किया डोमेन इक्वल टू आपने कहा किसे सी एस ई डॉट, आपने कहा आई आई ई एम, ये कॉलेज का नाम मान लीजिए, डॉट ए सी और डॉट इन, इस तरह आपने डोमेन डिक्लेयर कर दिया। ठीक है, अब हमने क्या कहा, हमने कहा प्रिंट करिए, print ID comma domain comma, और सेपरेटर, सेपरेटर, सेपरेशन कैसे होगा, सेप इज इक्वल टू हमने लिख दिया at the rate sign, at the rate sign, इस तरह। तो अब यहाँ जो आउटपुट हमें मिलेगा, आउटपुट मिलेगा यहाँ पे हमें, देखिए आईडी मतलब ये हो गया अमन, और डोमेन हो गया C S E dot I I E M dot A C dot in, और ये जो सेपरेटर है, सेपरेटर क्या दिया है, एट द रेट, तो यहाँ पे आ जाएगा एट द रेट। तो इस तरह से ये हमें प्रिंट आउट मिल जाएगा। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, मान लीजिए हमने एक और एग्जाम्पल लेते हैं, अगर हमने इस इस तरह दिया, सपोज कीजिए आईडी इक्वल टू लिखा हमने अमन, ठीक है, प्रिंट किया हमने print ID comma end equal to एट द रेट साइन ऐसे, ठीक। और फिर हमने प्रिंट किया, यहाँ हमने लिखा सी एस ई, फिर हमने दिया I I E M, I I E M, फिर हमने दिया ए सी और फिर हमने दिया इन, इस तरह। और फिर सेपरेटर में हमने डिफाइन कर दिया कि sep equal to dot sign, ये। तो अब देखिए ये जब एग्जीक्यूट होगा तो आईडी में हमने अमन दिया है, तो प्रिंट आईडी और एंड में क्या डालना है, एट द रेट। तो पहली लाइन में हमारा ये अमन और लास्ट में क्या आ जाएगा, एट द रेट। अब उसके बाद जब ये एग्जीक्यूट होगी लाइन तो C S C, I I E M, A C और इन लिखा रहेगा, प्रिंट होगा। लेकिन ये सेपरेट कैसे होंगे आपस में, डॉट साइन से। तो फिर वही चीज़ आपकी आ जाएगी C S C dot I I E M dot A C dot in, ठीक। तो ये कुछ स्टेटमेंट देके हमने आपको बताया कि प्रिंट स्टेटमेंट जो है python में किस तरह काम करता है। अब इसमें क्या होता है कि मान लीजिए अगर हम प्रोग्राम कंसीडर करते हैं where we wish to ask for a name and year of birth from a user and then display the age of that user. तो इसमें हम क्या करेंगे कि सपोज कीजिए हमें एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें हम यूज़र से उसका नाम और ईयर ऑफ बर्थ पूछेंगे, पूरा डेट ऑफ बर्थ नहीं पूछेंगे, केवल कह देंगे ईयर बताइए। तो जब वो ईयर बता देगा तो हमें क्या करना है, हमें उसकी एज बतानी है। ये प्रोग्राम हमें बनाना है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे इस प्रोग्राम के लिए कि हमने लिखा यहाँ पे प्रिंट एंटर योर नेम, यहाँ हमने लिख दिया एंटर योर नेम, ठीक है, ये कॉलन दे दिया हमने। अब क्या होगा कि यूज़र ने नेम input किया, वो स्टोर हो गया यहाँ पे नेम वेरिएबल में। फिर हमने कहा कि print enter your year of birth, तो हमने कहा एंटर your year of birth, ठीक है। इसको भी हमने मान लीजिए दूसरा वेरिएबल है Y O B, year of birth, इसमें हमने इसको सेव कर लिया input, ठीक। अब क्या होगा कि जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे, इस प्रोग्राम को जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो क्या होगा कि पहले तो लिखा हुआ आएगा एंटर योर नेम, जैसे ये लिखा हुआ आया एंटर योर नेम, ठीक है। अब मान लीजिए किसी ने अपना नाम एंटर कर दिया यहाँ पे अमन गुप्ता, ठीक है, ये नाम मान लीजिए किसी ने एंटर कर दिया। अब क्या होगा, फिर यह लाइन आएगी enter your year of birth, ठीक है। तो ये देखिए हम अंडरलाइन कर दे रहे हैं आपको समझाने के लिए कि ये कीबोर्ड से एंट्री हुआ है। फिर ये आया enter your year of birth, ठीक है, यहाँ पे भी कॉलम चाहिए तो यहाँ भी लगा दिया ऐसे। तो अब उसने मान लीजिए एंटर किया से 1970 ऐसे। अब क्या होगा, अगर देखिए इसमें तो क्या है कि जब एंटर योर नेम फिर आप नेक्स्ट लाइन पे आ जा रहा है, enter your year of birth आप नेक्स्ट लाइन पे आ जा रहा है। मान लीजिए कि आप ये चाहते हैं कि नाम और वो जैसे एंटर योर नेम ये यहीं पे एंटर हो, या ईयर जो ये एंटर कर रहा है वो यहीं पे एंटर हो, तो उसके लिए आपको करेक्शन क्या करना पड़ेगा इन लाइनों में, आपको इन लाइनों में ये करेक्शन करना पड़ेगा कि आपको यहाँ पे एक एंड इक्वल टू डिक्लेयर करना पड़ेगा, ठीक है। यानी यहाँ पे जो करेक्शन है वो आपको लाइनों इस तरह लिखनी पड़ेगी, प्रिंट एंटर योर नेम, ये हो गया, कॉलन लगा के आपने स्ट्रिंग बंद किया, कॉमा दीजिए, एंड इक्वल टू लगाइए और यहाँ पे ब्लैंक स्पेस दे दीजिए ऐसे। और फिर जैसे जैसे अभी आपने नेम में input किया था, नेम इक्वल टू input लिख दीजिए ऐसे, और ऐसी print print enter your year of birth, your year of birth, ये हो गया, कॉमा, फिर आप यहाँ एंड इक्वल टू लिख दीजिए ब्लैंक साइन, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर आपने यहाँ year of birth Y O B में आप क्या लिख देंगे, वाई ओ बी में फिर आपने input कर दिया। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे ये फ़ायदा होगा कि जब ये लाइनें एग्जीक्यूट होंगी तो जो आप एंट्री कर रहे हैं वो सेम लाइन में ही एंटर होगा।
ठीक है, मतलब कि यहाँ जब ये लाइन, जब ये एग्जीक्यूट होगी लाइन है तो ऐसे लिखा हुआ आएगा एंटर योर नेम, यहीं पे आपने एंटर किया अमन गुप्ता, फिर ऐसे लिखा हुआ आएगा enter your year of birth, enter your year of birth, फिर यहाँ जैसे आपने एंटर किया 1970, तो ये ज़्यादा बेटर हो जाएगा। तो इसको आप इस तरह कर सकते हैं। एक, एक जो है इसी तरह का अगर आपको आउटपुट चाहिए तो इससे तो आ जाएगा, आप इस तरह देंगे तो ठीक। एक तरीका और है इस आउटपुट को लेने का, उसको आप उसमें आप क्या करेंगे, उसमें देखिए अच्छी तरह समझ लीजिए, कंफ्यूज नहीं होगा। आप अगर आप इस तरह देंगे, ठीक है, कि नेम इक्वल टू input, आप ऐसे दे दीजिए नेम इक्वल टू input और यहाँ आप लिख दीजिए enter your name, your name ऐसे, और फिर ऐसे यहाँ वाई ओ बी input, यहाँ आप लिख दीजिए enter your year of birth, enter your year of birth. तो ऐसे आप देंगे तब भी स्क्रीन पे यही काम होगा इस तरह से देने पे, और अगर आप इस तरह डिफाइन करते हैं तो भी आउटपुट आपको इस तरह मिलेगा। तो चाहे किसी भी तरह से आप इस काम को अचीव कर सकते हैं। ठीक, ये क्लियर हो गया आपको। अब इसके बाद इसमें क्या था कि अभी तो ये एंट्री करने का हमने आपको बता दिया कि उसने अपना यूज़र ने अपना नाम और ईयर एंटर कर दिया। अब हमको क्या करना, उसकी एज कैलकुलेट करनी है। तो एज कैलकुलेट करने के लिए क्या करना होगा कि the program should be able to print the following in the year. अभी जैसे हमारा चल रहा है, से मान लीजिए 2024, ठीक है, अभी हम just entered in the year of 2024। तो हमको इस तरह चाहिए कि भाई अगर हम प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराएं तो हमें स्क्रीन पे क्या चाहिए, हमें इस तरह चाहिए कि एंटर योर नेम, एंटर कर दिया हमने अमन गुप्ता, ठीक। फिर हमने कहा कि एंटर your year of birth. तो अमन गुप्ता ये हमने एंटर कर दिया 1970। तो अब अगर मान लीजिए हम इस समय ईयर 2024 में है तो वो माइनस करके हमको एज बता दे, ठीक, यानी 2024 में से आप 1970 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 54 ईयर एज आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास ये लिखा हुआ आ जाए कि you are 54 years old, ठीक है। हमारे पास ये आ जाए कि, या मान लीजिए नाम से आ जाए तो जैसे ये लिखा हुआ आ जाए कि है Aman Gupta you are 54 years old, ये चाहिए हमको आउटपुट, ये आउटपुट चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि हमको ये स्टेटमेंट इस तरह देना होगा। देखिए ये हम प्रोग्रामिंग स्टेटमेंट लिख रहे हैं, आप लिखिए नेम इक्वल टू आपने लिखा input, यहाँ आपने लिखा एंटर योर नेम, ठीक। उसके बाद ईयर ऑफ बर्थ में आप क्या करेंगे, ईयर ऑफ बर्थ में फिर आप input करेंगे, आपने लिखा enter your year of birth, enter your year of birth, ठीक। अब यहाँ पे मेन स्टेटमेंट है कि आपको एज यहाँ पे प्रिंट करनी है, ये वाली लाइन प्रिंट होनी है। तो आप यहाँ लिखेंगे प्रिंट, फिर आपने सबसे पहले लिखा हे, ठीक, फिर यहाँ आपने ले लिया नेम, तो नेम की जगह अमन गुप्ता आ जाएगा। फिर आपने लिखा यू आर, तो ये यू आर प्रिंट हो गया। फिर अब एज हमें देखना है तो हम 2024 में से ईयर ऑफ बर्थ माइनस कर दीजिए, फिर कॉमा ईयर्स ओल्ड, तो यहाँ पे हम लिख देंगे ईयर्स ओल्ड। ये स्टेटमेंट आपको इस तरह देना होगा। तो इसमें क्या होगा कि देखिए ये हे प्रिंट होगा, नेम आ जाएगा अमन गुप्ता, यू आर, और ये 2024 में से ईयर ऑफ बर्थ माइनस हो जाएगा तो आ जाएगा 54 ईयर्स ओल्ड। तो इस तरह से इन लाइनों से आपको ये आउटपुट मिल जाएगा। ठीक, इसमें क्या होता है कि the Python interpreter considers variable YOB to be of type string. इसमें देखिए होता क्या है कि जो Python का इंटरप्रेटर है, Python का इंटरप्रेटर वो क्या करता है, YOB को स्ट्रिंग की तरह डील करता है। Therefore it cannot be directly used in arithmetic expression such as 2024 minus YOB। ठीक है, तो YOB को 2024 में, सॉरी 2024 में से आप YOB को डायरेक्ट नहीं माइनस कर सकते क्योंकि Python का इंटरप्रेटर इसको स्ट्रिंग मानता है और ये है आपका न्यूमेरिकल वैल्यू। तो क्या होगा कि this means that the string 1970 is treated differently from the integer value 1970। इसका मतलब क्या हुआ कि Python जो है, Python का इंटरप्रेटर इस 1970 को स्ट्रिंग मानता है और इस 1970 को न्यूमेरिकल मानता है। तो इसका मतलब क्या मानता है, इसका मतलब क्या हुआ, to be used in arithmetic expression we need to convert the string, यानी अगर हमें अर्थमेटिक एक्सप्रेशन में यूज करना है तो इस स्ट्रिंग को हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा इसमें। ठीक, और इसको कन्वर्ट करने का काम कैसे होगा, इसको कन्वर्ट करने का काम होता है इंटीजर फंक्शन से, इस फंक्शन से। समझ गए आप? तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो आपने यहाँ पे ये दिया है इसकी बजाय आपको इंट YOB करना पड़ेगा। यहाँ लेंगे वो 2024 में से स्ट्रिंग नहीं माइनस कर पाएगा। तो यहाँ पे इस YOB की जगह पे देखिए मैं यहाँ कट कर दे रहा हूँ, आपको यहाँ पे लाइन देनी पड़ेगी, यहीं पे मैं बढ़ा दे रहा हूँ, अलग कहीं नहीं जा रहा। इस कॉमा के बाद आपको देना पड़ेगा 2024 माइनस INT और यहाँ आप लिख देंगे YOB और कोट्स क्लोज। ठीक, इससे क्या होगा कि इस YOB string को पहले वो इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा, मतलब ये हो जाएगा, और तब फिर ये ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। ठीक, तो इस तरह से आप जो है इस प्रोग्राम को बना के एग्जीक्यूट करके देख सकते हैं। क्लियर? अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं नोट करने वाली, वो मैं आपको चलिए नेक्स्ट पेज पे बताइए, एक ही दो चीज़ें मैं बता देता हूँ कि अगर फ्यूचर स्कोप की हम बात करें तो instead of hard coding 2023 और the current year in the program, it would be easier if our program can find out the current year. This can be done using the date time module, जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। यानी इसी प्रोग्राम में <coughs> जैसे <coughs> सॉरी, इस प्रोग्राम को हमने बना दिया, तो यहाँ पे अगर हम जैसे 2024 दे दे रहे हैं, अब क्या होगा कि अगर आज से पाँच साल बाद ये प्रोग्राम हमें यूज़ करना है या यूज़ हो रहा है तो तब तक हो जाएगा 2029 और प्रोग्राम यहाँ पे रहेगा 2024 से माइनस करके वो पाँच साल बाद भी इस बंदे की एज चौवन साल ही बताएगा, जबकि पाँच साल बाद इसकी एज हो गई रहेगी 59 ईयर। तो इसलिए instead of giving this year यहाँ पे आप डेट टाइम मॉड्यूल का यूज कर सकते हैं। You can use date time module. तो उसमें क्या होगा कि वो अपने आप करंट ईयर ले लेगा और करंट ईयर से और ईयर ऑफ बर्थ माइनस करके और करेक्ट एज बताएगा यूजर की। तो डेट टाइम मॉड्यूल क्या होता है इसको हम लोग आगे आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई कंफ्यूजन या डाउट है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है, python programming समझ में आ रही है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इंफॉर्मेशन आपके पास टाइम से मिल सके। Thank you.